Hello everyone, welcome to PHARMAROCKS YouTube channel. PHARMAROCKS के यूट्यूब एजुकेशनल चैनल में आपका स्वागत है। आज के VIDEO LECTURE में हम डिटेल में स्टडी करेंगे रॉक्सीड टैबलेट के बारे में और जानेंगे कि ये मेडिसिन को कौन सी बीमारी में लेते हैं, जानेंगे उसके डिटेल USE के बारे में, DOSE के बारे में, SIDE EFFECT, warning and contraindications की डिटेल स्टडी करेंगे। और रॉक्सीड टैबलेट के बारे में जिसके अंदर, अ, मेडिकेशन है वो है ROXITHROMYCIN. तो उसकी डिटेल स्टडी करते हैं आज के लेक्चर में। The expert LECTURE BY Amar sir, assistant professor and founder of PHARMAROCKS. Thank you for being PHARMAROCKS family. Updated रहिए फार्मा नॉलेज के साथ, सीखिए अलग अलग बीमारियों के बारे में, उनके उपचार के बारे में और दवाइयों के बेसिक USE के बारे में, उनके DOSE के बारे में PHARMAROCKS के ऐप ऊपर। तो अभी डाउनलोड करें आप PHARMAROCKS, सीखे दवाइयों के basic use, dose, SIDE EFFECT, warning and contraindications को एक साल तक अफोर्डेबल प्राइस में PHARMAROCKS की ऐप ऊपर। तो Android user Android app download करें, iPhone यूजर ऐप स्टोर से, और लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी, या फिर 901631 और 2020 नंबर पे आप हमें कॉल या व्हाट्सएप कर सकते हैं। साथ ही हमारा सेकंड चैनल की जिसका नाम है, अ, हॉलीवुड टू हिंदी एक्सप्लेन, को जरूर से सब्सक्राइब करें और वहाँ पे देखिए अलग-अलग हॉलीवुड की मूवीज़ को, वो भी अच्छी पिक्चर क्वालिटी के साथ हिंदी में अच्छे से एक्सप्लेन की हुई स्टोरी के साथ। तो अभी सब्सक्राइब करें हमारा second channel Hollywood to Hindi explain. तो अब समझते हैं और रॉक्सीड मेडिसिन के बारे में। तो ये ऐसे क्लास का मेडिकेशन है कि जिसको हम, अ, मैक्रोलाइड एंटीबायोटिक मेडिकेशंस कहते हैं। और रॉक्सीड जो है उसका ब्रांड नेम है, बट उसके अंदर जो सॉल्ट कंपोजिशन है या फिर, अ, सॉल्ट कंटेंट है वो है ROXITHROMYCIN है। और, अ, ये मेडिकेशन के जो मैन्युफैक्चर की हम बात करें तो एलेम्बिक फार्मास्यूटिकल लिमिटेड उसके, अ, मैन्युफैक्चरर है। और ये मेडिकेशंस मेनली जो बैक्टीरियाज के कारण होने वाले जो अलग-अलग बैक्टीरियल इन्फेक्शंस होते हैं और उसके इलाज में उसको ट्रीट करने के लिए रॉक्सीड मेडिकेशन जो है वो USE की जाती है। अब समझते हैं ROXITHROMYCIN के बारे में। तो जैसे आपने, अ, एजिथ्रोमाइसिन के बारे में सीखा होगा, इरिथ्रोमाइसिन के बारे में सीखा होगा, उसी तरह से, अ, मैक्रोलाइड क्लास का ये एंटीबायोटिक मेडिकेशन है कि ये एक सेमी सिंथेटिक, अ, एंटीबायोटिक ड्रग है। आगे उसके बारे में कुछ डिटेल जाने तो ये मेडिकेशन स्पेशली दो तरह के इन्फेक्शन सबसे ज़्यादा ट्रीट करता है। एक तो, अ, यूरिनरी ट्रैक का इन्फेक्शन और रेस्पिरेटरी ट्रैक के इन्फेक्शन को और ठीक करने के लिए सबसे ज़्यादा ये मेडिकेशन USE की जाती है। और ये स्पेशली जो है वो बनाई गई थी, अ, इरिथ्रोमाइसिन में से, और जिसके अंदर उसकी जो हम यहाँ पे केमिकल स्ट्रक्चर देखें तो उसके अंदर रहता है 14 मेंबर, अ, का लैक्टोन रिंग कि जो उसको एक मैक्रोलाइड एंटीबायोटिक क्लास की प्रॉपर्टीज़ जो है वो प्रोवाइड करता है। फिर, अ, एन ऑक्साइम साइड चेन जो है वो उसके साथ अटैच होती है लैक्टॉन रिंग के साथ। आगे समझते हैं अब रॉक्सीड टैबलेट के बेसिक USE के बारे में कौन से अलग अलग मेडिकल कंडीशंस को ट्रीट करने के लिए रॉक्सीड मेडिकेशन जो है वो USE की जाती है। तो जो अलग अलग बैक्टीरियल इन्फेक्शंस जो होते हैं उसको ठीक करता है ये स्पेशली कि हमारी जो बॉडी के अंदर होने वाले जो दूसरे अलग अलग बैक्टीरियल इन्फेक्शंस, जैसे कि एक जो ईयर इन्फेक्शन होता है कि जो हमारे स्पेशली कान में होता है, कि कान में समझो कि बैक्टीरिया के कारण जो कोई इन्फेक्शन हुआ है तो उस वक्त आप ईयर ड्रॉप्स तो USE करते हैं, बट एंटीबायोटिक्स के तौर पे और रॉक्सीड के टैबलेट भी आपको प्रिस्क्राइब किए जा सकते हैं, जिसके अंदर ROXITHROMYCIN करके मेन मेडिकेशन है। फिर नोज़ इन्फेक्शन या फिर नज़ल कैविटी के अंदर बैक्टीरियल इन्फेक्शन हुआ है और थ्रॉट के अंदर इन्फेक्शन हुआ है, मतलब कि गले में बैक्टीरिया के कारण इन्फेक्शन हुआ है, आपके यूरिनरी ट्रैक के अंदर कि चाहे आपके किडनीज के अंदर या फिर आपके ब्लेडर यूरिटर में, तो यहाँ पे आपके यूरिनरी ट्रैक अफेक्ट हुआ है तो उसके लिए भी यूज़फुल है। स्किन समझे कि आपकी इन्फेक्टेड हुई है आपके बॉडी की तो भी ये यूज़फुल साबित होता है। आपके रेस्पिरेटरी ट्रैक की जिसके अंदर जो लंग्स आते हैं एज वेल एज जो विंड पाइप आती है या फिर आपकी जो नज़ल कैविटी से लेकर पूरा जो रेस्पिरेटरी ट्रैक है वहाँ पे इन्फेक्शन है या फिर आपको टॉन्सिल का इन्फेक्शन है। फिर दूसरे जितने भी अलग अलग बैक्टीरियल इन्फेक्शन होते हैं रेस्पिरेटरी ट्रैक के या फिर स्ट्रेप्टोकोकल जो फेरिंगाइटिस जो हम कहते हैं, टॉन्सिलाइटिस या फिर मेस्टोआइडिटिस की जो कंडीशन की जो स्पेशली आपके गले के आसपास का जो पूरा एरिया है वहाँ पे बैक्टीरिया का इन्फेक्शन होता है, और डिप्थीरिया की कंडीशन है या फिर पर्टुसिस की जिसको वूपिंग कफ भी हम कहते हैं, टिटेनस की बीमारी सभी में यूजफुल है, सिफिलिस है, गोनोरिया, लेप्टोस्पायरोसिस की जो condition, typhoid fever, ear infection और जो न्यूमोनिया की जो कंडीशन होती है माइक्रोप्लाज्मा के कारण होने वाले सभी को ठीक करता है ये रॉक्सीड टैबलेट। अब समझते हैं रॉक्सीड टैबलेट के DOSE के बारे में। तो DOSE के बारे में जान ले तो सबसे पहले उसके कंपैरिजन हम देख लेते हैं कि ये जो टैबलेट है वो दो अलग अलग स्ट्रेंथ में अवेलेबल है कि एक उसके 150 मिलीग्राम की ये टैबलेट और दूसरी जो है वो 300 मिलीग्राम की टैबलेट। तो कंडीशन ये है कि आप पहले जानते हैं 150 मिलीग्राम के बारे में, तो और ये टैबलेट आप दिन में दो बार खा सकते हैं, बीडी मतलब कि दिन में दो बार, वन ज़ीरो वन कि दिन में दो बार आप ले सकते हैं। और वो आपको लेनी होती है और खाना खाने से 30 मिनट पहले, 30 मिनट्स बिफोर मील ये मेडिकेशन ली जाती है। और जब किसी की ट्रीटमेंट लो DOSE से शुरू की जाती है, कम DOSE से शुरू की जाती है, तब ये 150 मिलीग्राम वाले टैबलेट जो है वो USE किए जाते हैं। अब समझो कि किसी को फिर आगे जाके हाई DOSE की ज़रूरत पड़ती है या फिर और लो DOSE से ट्रीटमेंट नहीं हो पा रहे, तो उस वक्त आपके पास ऑप्शन रहता है ये और 300 मिलीग्राम्स के टैबलेट का, तो वो भी पेशेंट और सेम DOSE से ही लेता है कि 300 मिलीग्राम और वो भी दिन में दो बार और खाना खाने से और 30 मिनट पहले वो भी लेना होता है। दोनों में फ़र्क ये है कि इसके ROXID-150 के अंदर 150 मिलीग्राम जितना ROXITHROMYCIN है और ROXID-300 के अंदर जो है वो 300 मिलीग्राम ROXITHROMYCIN मेडिसिन अवेलेबल है। दोनों के मैन्युफैक्चर सेम ही है। यहाँ पे आप देख सकते हैं कि एलेम्बिक फार्मास्यूटिकल ही उसके मैन्युफैक्चर से हैं। अब समझते हैं ये मेडिकेशन के मैकेनिज्म ऑफ एक्शन की कि किस तरह से रॉक्सिड टैबलेट काम करता है। तो ये ROXITHROMYCIN जो मेडिकेशन है वो क्या करती है, अ, किसी भी बैक्टीरिया की जो प्रोटीन सिंथेसिस की जो प्रोसेस होती है उसको इनहिबिट कर देती है कि जिसके ये जो मैक्रोलाइड्स होते हैं वे क्या करते हैं कि, अ, प्रोटीन सिंथेसिस के लिए जो ज़रूरी जो सब यूनिट होते हैं रिबोसोम्स के, तो उसमें ये 50 या सब यूनिट से जो है वो बाइंड होता है और, अ, प्रोटीन सिंथेसिस की प्रोसेस जो है वो इनहिबिट कर देता है कि जिससे आगे जाके जो बैक्टीरिया होते हैं वो अपना प्रोटीन नहीं बना पाते और प्रोटीन ना बनने के कारण उनकी ग्रोथ जो है वो कम हो जाती है और धीरे-धीरे वो डिस्ट्रॉय हो जाते हैं। अब समझते हैं रॉक्सिड टैबलेट के, अ, साइड इफ़ेक्ट्स के बारे में। तो अगर आप, अ, ये मेडिकेशन लेने के बाद आपको एपिगैस्ट्रिक पेन हो सकता है, मतलब कि आपके, अ, पेट में दर्द जैसा आप महसूस कर सकते हैं। फिर उसी के कारण आपको जो है वो कई बार ऐसा होता है कि, अ, हियरिंग लॉस, मतलब कि कान में कम सुनाई दे, ऐसे कुछ SIDE EFFECT कुछ लोगों को होती है। अ, कुछ लोगों को हाइपर सेंसिटिव रिएक्शंस, मतलब कि स्किन के ऊपर, अ, एलर्जिक रिएक्शंस डेवलप होना जो है वो शुरू हो जाती है। फिर, अ, जो हमने बात की कि आपका स्टमक डिस्कम्फर्ट जैसी कंडीशन रहती है, एपिगैस्ट्रिक पेन रहता है कि पेट में दर्द होता है, उसके कारण कुछ लोगों को नोजिया वॉमिटिंग जैसा फील करते हैं कि जी घबराना, उल्टी हो जाना, या फिर उनको दस्त हो जाते हैं, डायरिया जैसी कंडीशन हो जाती है। फिर, अ, एब्डोमिनल पेन जैसा भी कुछ लोग फील करते हैं और डायरिया। तो ये कुछ साइड इफ़ेक्ट्स है रॉक्सिड टैबलेट के। अब समझते हैं उसके कॉन्ट्राइंडिकेशंस के कि किन लोगों को रॉक्सिड के टैबलेट USE नहीं करने। तो अगर आपको एलर्जी है तो भी ये मेडिकेशन को USE ना करें। अगर आपको, अ, मैक्रोलाइड्स की एलर्जी है कि अगर आपने एजिथ्रोमाइसिन ली थी और आपको, अ, रिएक्शंस होने लगे थे आपके बॉडी के ऊपर, इरिथ्रोमाइसिन लेने से प्रॉब्लम हुआ था, तो, अ, ROXITHROMYCIN लेने से भी आपको सेम प्रॉब्लम हो सकता है कि जो ये रॉक्सिड टैबलेट के अंदर अवेलेबल है, तो ये खास ध्यान रखिए। फिर आपको डायरिया हुए हैं बट डायरिया होने का रीज़न है क्लोस्ट्रीडियम डिफिसिल बैक्टीरिया, तो भी ये मेडिकेशन को USE ना करें। फिर आपके बॉडी के अंदर मैग्नीशियम की मात्रा कम है, पोटेशियम की मात्रा आपके शरीर में कम है, तो भी, अ, ये मेडिकेशन को USE नहीं करनी है। आप मायस्थेनिया ग्रेविस के पेशेंट हैं, अ, या फिर आपको स्केलेटल मसल्स के डिसऑर्डर से, हियरिंग लॉस मतलब कि आपको ऑलरेडी कम सुनाई देता है या फिर आपको सुनाई ही नहीं देता, तो आप ये मेडिकेशन को USE ना करें। इरेगुलर हार्ट की रिदम रहती है कि जिसको टॉर्सेड डी पॉइंट्स कहा जाता है, कि जो हार्ट बीट होते हैं या फिर हार्ट रेट वो प्लस माइनस रहते हैं, कि कई बार वो इंक्रीज़ होते हैं, कई बार वो डिक्रीज़ होते हैं, या फिर एबनॉर्मल हार्ट रिदम के जो कॉम्प्लिकेशंस है तो वो लोग भी ROXITHROMYCIN के ये मेडिकेशन को USE ना करें। सब्सक्राइब करें हमारा सेकंड चैनल जिसका नाम है हॉलीवुड टू हिंदी एक्सलेंट के, वहाँ पे आप देख पाएंगे अलग अलग हॉलीवुड की मूवीज़ को अच्छे से पिक्चर क्वालिटी के साथ। मेडिसिन कोर्स में सीखे दवाइयों के बेसिक USE के बारे में, dose, side effect, warning and contraindications को एक साल तक अफोर्डेबल प्राइस में सरल भाषा में सीखे। PHARMAROCKS के ऐप पर Android user Android app download करें, iPhone यूज़र ऐप स्टोर से या फिर और 9016312020 पे व्हाट्सएप करें। अगर आप एंड्रॉयड फ़ोन रखते हैं तो एंड्रॉयड ऐप डाउनलोड कर सकते हैं गूगल प्ले स्टोर पर से। iPhone USE कर सक करते हैं तो ऐप स्टोर से USE करें। और लिंक आप नहीं मिल रही तो आप व्हाट्सएप कर सकते हैं 9016312020 पे या फिर डिस्क्रिप्शन बॉक्स को चेक करें। Good luck and all the best.